Hello and welcome everyone, मैं sachin vishwakarma स्वागत करता हूं आपका आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म बीएससी एग्रीकल्चर की तैयारी के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ प्लेटफॉर्म Krishi Shiksha पर। आज के इस वीडियो में आपके लिए बीएससी एग्रीकल्चर 2nd semester के fundamental of agricultural economics के पेपर का सॉल्यूशन लेकर आया हूं, आंसर की लेकर आया हूं। मैं जो है थोड़ा बाहर गया हुआ था तो कुछ कारणवश जो है इसकी सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन नहीं अपलोड हो पाया था। बाकी आपके एंटोमोलॉजी का भी सॉल्यूशन हो चुका है तो वो भी आपको अभी थोड़ी देर में मिल जाएगा। तो आप जो है अपना सभी सॉल्यूशन मिला लीजिए। बाकी आपको आगे आने वाले जो सॉल्यूशंस हैं और जो तैयारी है वो आपको लगातार होती रहेगी, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, गॉसन का प्रथम नियम है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका law of diminishing marginal utility, option B इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अधिकतम संतुष्टि का नियम अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो अधिकतम संतुष्टि का नियम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर हो जाएगा law of equi marginal utility, समसीमांत उपयोगिता का नियम। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता की बचत की अवधारणा को दिया गया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा मार्शल द्वारा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके बाद है, उपभोक्ता की बचत की गणना किस सूत्र से की जाती है? तो उपभोक्ता की बचत की गणना जो है वो की जाती है कुल प्राप्त उपयोगिता माइनस कुल व्यय राशि, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है, मांग वक्र की ढाल क्या है? तो मांग वक्र की ढाल जो है वो आपकी होती है पॉजिटिव निगेटिव एक्स अक्ष के समांतर या वाई अक्ष के समांतर, तो इसका उत्तर हो जाएगा निगेटिव, यानी ये ऋणात्मक होती है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इसके बाद है, T R Malthus published his book an essay on principles of population in the year, यानी कि टी आर माथल्स ने अपनी पुस्तक an essay on the principles of population प्रकाशित की, यानी कि इस वर्ष में प्रकाशित की, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी नाइन सेवनटीन नाइन्टी एट में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः किशोरों को उम्र समूह में रखा जाता है, तो ये 10 से 19 वर्ष, option B sorry option A correct होगा, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है, भारत में जीएसटी प्रभावी हुआ, तो भारत में जीएसटी जो है ये एक जुलाई दो हज़ार सत्रह, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से प्रभावी हुआ, ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है, निम्नलिखित में से कौन सरकारी राजस्व का मुख्य स्रोत है? तो जो डायरेक्ट टैक्स होता है ये सरकारी राजस्व का मुख्य स्रोत है, प्रत्यक्ष कर, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इसके बाद है, जब एक्स और वाई पूरक वस्तुएं हैं तो मांग की कीमत लोच क्या होगी? तो मांग की कीमत लोच जो है वो हो जाएगी आपकी ऋणात्मक यानी निगेटिव। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग की स्थापना की गई, तो नीति आयोग की स्थापना की गई थी 1 जनवरी 2015 को। इसके बाद है, मुद्रा स्फीति का किसके रूप में है? तो मुद्रा स्फीति जो है ये demand pull and cost push, मांग प्रेरित और लागत प्रेरित दोनों हो जाएगा, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, प्रति व्यक्ति आय बराबर होती है, तो प्रति व्यक्ति आय बराबर होती है राष्ट्रीय आय बटे जनसंख्या।
अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना जो है वो सी एस ओ के द्वारा की जाती है। इसके बाद भारत में वर्तमान आधार वर्ष है, तो आधार वर्ष वर्तमान समय में 2011-12 है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक प्रकाशित हुई थी, तो वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक जो है ये आपकी प्रकाशित हुई थी 1976 में। अगला क्वेश्चन है, वह अर्थशास्त्री जिसने विकास संबंधी अर्थशास्त्र की परिभाषा दी, तो विकास संबंधी अर्थशास्त्र की परिभाषा जो है सैमुअल्सन ने दी थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, माइक्रो इकोनॉमिक्स और माइक्रो इकोनॉमिक्स शब्द किसके द्वारा दिए गए, तो इसका उत्तर हो जाएगा रैगनर, रैगनर फ्रिस, ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा। फिर है अर्थशास्त्र के जनक कौन है, तो अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है। फिर है आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है क्योंकि, क्योंकि संसाधन की कमी है, इच्छाएँ असीमित हैं और संसाधन वैकल्पिक प्रयोग रखती हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, उपर्युक्त सभी। इसके बाद है एक वस्तु की पूर्ति में वृद्धि का कारक है, तो एक वर्ष की, एक वस्तु की पूर्ति में वृद्धि का कारक जो है वो हो जाएगा आपका तकनीक में सुधार, जो इम्प्रूवमेंट इन टेक्नोलॉजी है इसके कारण एक वस्तु की पूर्ति में वृद्धि होती है। इसके बाद है उत्पादन लागत बढ़ने के साथ साथ वस्तु की पूर्ति जो है, उत्पादन लागनी, लागत बढ़ने के साथ वस्तु की पूर्ति जो है ये घट जाती है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, रिकार्डो के अनुसार जब कीमत बढ़ती है तो लगान जो है वो बढ़ जाती है, रेंट जो है वो बढ़ जाता है। इसके बाद है रिकार्डियन लगान के सिद्धांत में सीमांत भूमि कहलाती है, तो रिकार्डियन के अनुसार जो है सीमांत भूमि कहा जाता है लगान रहित भूमि को, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके बाद है वास्तविक मजदूरी को प्रभावित करने वाला कारक है, तो वास्तविक मजदूरी को प्रभावित करने वाला कारक जो है nature of job, option A इसका करेक्ट होगा। इसके बाद है भारतीय अर्थव्यवस्था है, तो ये जो है एक मिश्रित अर्थव्यवस्था है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा निःशुल्क वस्तु का उदाहरण है, तो सूर्य का प्रकाश हो जाएगा। फिर संसाधनों के बंटवारे की समस्या किससे संबंधित है, तो ये हो जाएगा उत्पादन कैसे करें, यानी कैसे उत्पादन करें, how to produce, option B correct होगा। फिर है सीमांत उपयोगिता का तात्पर्य है, तो सीमांत उपयोगिता का तात्पर्य होता है अतिरिक्त इकाई से प्राप्त उपयोगिता, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। फिर है जब सीमांत उपयोगिता यानी कि एम you marginal utility शून्य होती है तो कुल उपयोगिता यानी कि टोटल यूटिलिटी ये जो है अधिकतम होती है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूंजी की निधि से प्राप्त प्रतिफल ब्याज है या कहा गया है, तो पूंजी की निधि से प्राप्त प्रतिफल ब्याज interest is the return of return from the fund of capital is said by, तो इसका आंसर जो है हमें मिला था जे एस मिल, ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट होगा। इसके बाद है बत्तीस नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी कौन मुद्रा स्फीति का ठीक विपरीत है, तो जो आपका डिस इन्फ्लेशन है ये ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट होगा बत्तीस नंबर क्वेश्चन का। इसके बाद है तैंतीस नंबर कि जीएसटी का पूरा नाम है तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो है ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके बाद है एक लाभ, लाभ एक पुरस्कार किससे संबंधित है? तो लाभ एक पुरस्कार जो है ये जोखिम वहन करने से, रिस्क बियरिंग, ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट होगा। फिर है लाभ प्रबंध की आय कहा गया, यानी profit is the earning of management is said by, यानी ये किसने कहा था, तो इसका आंसर हमें नहीं मिल पाया, तो अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। इसके बाद छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि पूर्णतया लोचदार मांग के संदर्भ में लोच जो है, लोच की कीमत होती है ईपी बराबर अल्फा, यानी कीमत लोच बराबर अल्फा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके बाद है एक वस्तु, यदि एक वस्तु की कीमत में पाँच प्रतिशत परिवर्तन होने से मांग की मात्रा में दस प्रतिशत परिवर्तन होता है तो मांग की लोच कितनी होगी? तो ये हो जाएगी आपकी दो, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद उत्पादन से संबंधित है, तो उत्पादन जो है ये संबंधित है उपयोगिता के सृजन से, क्रिएशन ऑफ यूटिलिटी। इसके बाद है पूंजी के लिए दिया गया पुरस्कार है, तो कैपिटल के लिए जो पुरस्कार दिया जाता है उसे इंटरेस्ट कहा जाता है, ब्याज कहा जाता है। इसके बाद है उद्यमी को दिया गया पुरस्कार, तो ये लाभ होता है, प्रॉफिट होता है। इसके बाद है इकतालीस नंबर क्वेश्चन कि भारत में पहली बार राष्ट्रीय आय की गणना की गई, राष्ट्रीय आय की गणना की गई, तो ये जो है दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इसके बाद है भारत में राष्ट्रीय आय की गणना, एक मिनट, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है तो वर्तमान कीमत पर या स्थिर कीमत पर, तो इसका जो है ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है वर्तमान बाजार कीमत पर जीएनपी की माप की जाती है, तो ये की जाती है आपकी ऑप्शन ए है नॉमिनल जीएनपी, ऑप्शन बी है रियल जीएनपी, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका nominal GNP, option A correct होगा, नाम मात्र जीएनपी। इसके बाद है वीएटी, वीएटी का फुल फॉर्म क्या है? तो वीएटी का फुल फॉर्म होता है वैल्यू एडेड टैक्स। चवालीस नंबर जो क्वेश्चन है इसका ऑप्शन ए करेक्ट होगा, वैल्यू एडेड टैक्स। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो प्रत्यक्ष कर का उदाहरण जो है ये कॉरपोरेट टैक्स है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। इसके बाद है मांग का नियम संबंधित है, तो ये बाजार मांग से संबंधित है। फिर है उपभोक्ता की वास्तविक आय पर कीमत के गिरने का प्रभाव क्या पड़ता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका वास्तविक आय बढ़ने पर जो है, वास्तविक आय पर कीमत गिरने से जो है वास्तविक आय बढ़ती है, ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर कि यदि चाय की कीमत गिरती है तो कॉफ़ी की मांग जो है वो घटेगी, ऑप्शन बी इसका भी करेक्ट होगा। इसके बाद है जब एक्स और वाई प्रतिस्थापन वस्तुएं हैं तो कीमत लोच क्या होगी, तो जब एक्स वाई एक्स और वाई जो है प्रतिस्थापन वस्तुएं हैं तो कीमत कीमत लोच आपकी धनात्मक हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन है कि पूर्णतया बेलोचदार मांग के संदर्भ में लोच है, तो पूर्णतया बेलोचदार मांग के संदर्भ में जो लोच होती है वो ईपी बराबर जीरो होता है, यानी कीमत लोच जो है वो जीरो होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है इक्यावन नंबर कि घटिया वस्तुओं यानी जो income elasticity of demand at inferior commodity, घटिया वस्तुओं के लिए मांग के लिए मांग की आय लोच है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋणात्मक। ऑप्शन बी जो है करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि नेशनल इनकम मीन्स, यानी कि नेशनल इनकम का अर्थ होता है, तो नेशनल इनकम का अर्थ होता है NNP at factor cost, option जो है सी करेक्ट होगा। इसके बाद है, एक मिनट, ये जो है पेपर आगे आ गया, बस एक मिनट आप लोग वेट करिए। तो आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जीडीपी और एनडीपी के बीच अंतर बराबर हो, बराबर होता है। जीडीपी और एनडीपी के बीच अंतर जो है बराबर होता है, तो ये होता है आपके डिप्रिसिएशन के बराबर। तिरपन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, डिप्रिसिएशन के बराबर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक राष्ट्रीय आय की, आय की गणना करने की विधि नहीं है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका मैट्रिक्स मेथड। ये जो है ऑप्शन ए इसमें करेक्ट होगा। इसके बाद है कोई वस्तु जो विनिमय में मूल्य रखती है कहलाती है, तो उसे जो है गुड्स कहा जाता है, वस्तु कहा जाता है। इसके बाद है उपयोगिता तुष्टिगुण का अर्थ है, तो उपयोगिता तुष्टिगुण का अर्थ होता है वस्तु की शक्ति जो मनुष्य की आवश्यकता को पूरा करती है। इसके बाद है घटते हुए सीमांत उपयोगिता के नियम से उत्पन्न नियम कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, समसीमांत आय का नियम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है उनसठ नंबर, सीमांत उपयोगिता का वक्र होता है, तो सीमांत उपयोगिता का वक्र होता है नीचे की ओर ढाल। और लास्ट क्वेश्चन है, एक उपभोक्ता साम्य में होता है जब, एक उपभोक्ता साम्य में होता है जब कीमत जो है, कीमत रेखा एम यू वक्र को स्पर्श करती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा, price line is tangent to M U curve. तो आप अगले आपका जो पेपर है उसकी तैयारी आप हमारे चैनल से कर सकते हैं। उसकी जो है कई सारी वीडियोस प्लेलिस्ट बनाकर अपलोड की गई है, तो आप लोग वहां से जाकर देख लीजिए। और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी अपना आंसर मिला पाएँ। और कमेंट में लिखिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए।